हेलो फ्रेंड्स, आपका Gita's World में स्वागत है। और आज मैंने बनाया है एक लच्छे वाली पराठे, लच्छे वाला पराठा और साथ में बनाई है baigan ki sabji। और आप पूरा वीडियो देखिएगा, बिल्कुल स्किप नहीं करिएगा। बहुत ही अच्छी paratha और सब्जी है। इसे ये देखिए एकदम लच्छे पूरे बने हुए हैं और इतने आसानी से ये बनकर तैयार होता है और इतनी स्वादिष्ट सब्जी है। सब्जी भी बहुत जल्दी बनकर तैयार होने वाली रेसिपी है ये और आप ज़रूर ट्राई करिएगा। और हाँ, एक चीज़ ये, जो लोग नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बाकी सभी लोग शेयर करें, कमेंट्स करें, लाइक करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। इसके लिए जो है हमने कढ़ाई ली है, कढ़ाई में सरसों का तेल डाला है और तेल जब गर्म हो जाएगा उसमें हमने जीरा डाला है और हींग डाला है। और यहाँ पे हमने कम से कम 500 ग्राम हमारे पास बैगन है, उसको देखिए मैंने थोड़ी लंबे साइज़ में काट लिया है। एक बैगन के चार लंबे लंबे स्टिक बनाई है, उसमें से ऐसे तीन टुकड़े कर लिए हैं। लंबाई देखिए इसी तरह हमारी रहेगी और इसे हम डाल के अच्छे से चलाएंगे। हमें अभी कोई पानी नहीं डालना है, कोई नमक नहीं डालना है, कुछ भी नहीं डालेंगे, बस इसे ही करेंगे। हाँ, सरसों का तेल का बस ध्यान रखना है कि जब एक बार हम गैस पे कढ़ाई रखें, उसमें तेल डालें तो पहले बहुत हाई फ्लेम पर तेल को गरम कर लेंगे, फिर ठंडा करेंगे, फिर उसमें हम जीरा वगैरह डालेंगे और इसे हम इस तरह से अच्छे से चलाएंगे। बिल्कुल पानी नहीं होना चाहिए, हमें बिल्कुल सूखी सब्जी बनानी है। और ये देखिए इसके लिए अब हम कुछ मसाले तैयार करेंगे, जिसमें मैंने लिया है लहसुन की कलियाँ और सींगदाना, मूंगफली यानी, और थोड़ी सी हरी मिर्च, और ये सब डालकर अब इसे हम अच्छे से और थोड़ा सा साथ में डालेंगे नमक। इन सब चीज़ों को डालकर हम अच्छे से कूट लेंगे और इसे अच्छे से कूटना है और बारे तो आराम से कूट भी जाएगा। और ये देखिए हमारा कूट कर तैयार हो गया है। अब इसमें हम कुछ मसाले डालेंगे, जैसे हमने डाला है धनिया पाउडर और लाल मिर्च पाउडर और साथ में डाला है हल्दी पाउडर। और ये देखिए इसमें हमने ये है आमचूर Dry mango powder घर का बना हुआ है, इसमें डालकर अच्छे से हम इसे मिक्स करेंगे। और यहाँ पे चूँकि मस जो मैं Dry mango powder था उसमें नमक था, इसलिए हमने यहाँ पे अभी नमक का यूज़ नहीं किया। हमने लहसुन कूटते समय नमक डाला था। अब हमारी सब्जी बन रही है, इसके साथ खाने के लिए हमने एक paratha आपको बनाकर दिखाते हैं। हमने सिंपल आटा साने हैं, जैसे रोटी के लिए आटा सानते हैं वही हमने साना है। इसे हम क्या करेंगे, पूरे चकले, जितना बड़ा हमारा चौका है, चकला है, इसके बाद रोटी रोल करने वाला है, हम इसमें जो है इतनी बड़ी देखिए पूरी रोटी बना लेंगे। अब हम क्या करेंगे, इसमें घी लगाएंगे।
घी थोड़ा अच्छे से लगाएंगे, एक चम्मच भर के घी लग जाएगा। और इसे हाथ से इस तरह से हम फैला देंगे पूरे में, ऐसे हमको फैला देने का है। और जब फैल जाएगा तो इस तरह से हम इसे फोल्ड करेंगे। देखिए ऐसे बराबर इक्वल फोल्ड करते जाइए इस तरह से। बहुत दबाना नहीं है, बहुत हल्के हाथ से इसको ऐसे रोल करने का है। अब हम क्या करेंगे, ये जो रोल किया हुआ पीछे का साइड है वहाँ से हम इसे कट लगाएंगे। और मैं आपको दिखाती हूँ अंदर से कितने लेयर दिखाई देंगे। ये देखिए अब हम क्या करेंगे, उल्टी साइड जिधर कट लगाएं उधर नहीं, दूसरे अपोजिट साइड से हम इसे मोड़ेंगे। और कट वाला हिस्सा मैं दिखा रही हूँ उंगली से, आप बाहर की ओर है। अब इस तरह से हम उसे दबा लेंगे और ये देखिए रोल हो गया। अब हम क्या करेंगे, थोड़ा सा इसके ऊपर ये हमारे पास कसूरी मेथी है उसे हम डाल देंगे। और उसके बाद ये थोड़ा सा मंगरेला है, यानी जिसे कलौंजी भी बोलते हैं, वो हम थोड़ा सा डाल देंगे। अब इन सबको डाल के बहुत हल्के हाथ से, बहुत ज़्यादा हमें नहीं दबाना है, हल्के हल्के हाथों से इसे करेंगे और हल्का सा सूखा आटा लगाएंगे और इसको हम इसे इस तरह से बेल लेंगे। और बेलने के लिए क्या है कि ये सारा जो है, जो लच्छे वाले पराठे होते हैं ना, इनको बहुत ज़ोर दे के नहीं बेल, बेलने का, हल्के हाथों से बेलने का। अब हमारा गैस पे तवा रखे हैं, वो गर्म हो चुका है। यहाँ पे अब हम डाल देंगे इससे पराठे को जो हमने बेला है। और ये देखिए पलट के दिखाते हैं, ये देखिए कितना प्यारा लग रहा है और अच्छे से एकदम मस्त लच्छेदार बन जाता है। इसे हम थोड़ा सा चारों तरफ से घुमाकर, तो कि हल्का सा ये मोटा होता है ना, रोटी जितना पतला नहीं रखेंगे, इसे हम थोड़ा मोटा रखेंगे। अब यहाँ पे इसे हम ऊपर से घी लगा देंगे इसके ऊपर। ये देखिए इस तरह से हम घी लगा देंगे इसके ऊपर और इसे हम अच्छे से चारों तरफ घी लगाने। अब इसको हम इधर पलट देंगे, ये देखिए अब इधर भी इसी तरह लगा देंगे। और ये हम मीडियम आंच पे कर रहे हैं, ना हाई ना लो। यहाँ मीडियम आंच रखेंगे, मीडियम फ्लेम पर हम पूरा paratha पकाएंगे। और इसे अब हम पलटते हैं इस तरह से। अब हम हल्का हल्का प्रेस कर देंगे, बहुत ज़्यादा प्रेस नहीं करना है क्योंकि हमारे लच्छे इसमें बनेंगे। और इस तरह से देखिए पलट कर कितना बढ़िया कलर आ जाता है इसका, ये देखिए वाह। और ये आपको दिख रहे होंगे लच्छे लच्छे पूरे बन गए, काफ़ी गर्म है। और ये देखिए अब हमारा बन के तैयार हो गया। अब हम चलते हैं उधर बैंगन की तरफ। बैंगन हमारा पक रहा है। इसमें जो हमने मसाले तैयार किए थे, लहसुन, मूंगफली, हरी मिर्च और Dry mango powder डालकर उसे इसमें मिक्स करेंगे। और एक साथ नहीं डालना है, पहले हम एक बार डालेंगे फिर मिक्स करेंगे फिर से हम उसे डालेंगे। देखिए दो तीन बार में डालेंगे क्योंकि एक जगह पड़ जाएगा तो मिलाने, बैंगन हमारा आधा पक चुका है, इसलिए हमें, और मैं जब बैंगन आधा पक जाएगा तभी हमें मिक्स करना है, तुरंत नहीं करना है कि छौंका और मिक्स किया। कम से कम पाँच दस मिनट बाद करना है। देखिए बहुत जल्दी ये सब्ज़ी बनकर तैयार हो जाती है और इसमें हमने मसाले डाल दिए हैं और इस तरह से हम अच्छे से इसे मिक्स करेंगे और आँच हमारी मीडियम टू लो ही रहेगी। और ये देखिए बहुत जल्दी ये सब्ज़ी बनकर तैयार हो गई और ये सब्ज़ी बन गई है हमारी। और देखिए कोई टाइम लगा। अब इसे हम क्या करेंगे, सर्व कर लेंगे। अब यहाँ पे मैं आपको दिखाती हूँ हमारी सब्ज़ी एकदम बन के तैयार हो गई है बैंगन की। वाह, लुक्स देखिए, बहुत जल्दी बनती है baigan ki sabji. और ये जो है ना सब्ज़ी नहीं, आप इसे कलौंजी कहिए, सिर्फ ये दिखने में सब्ज़ी है और स्वाद तो पूरा कलौंजी का है। वाह, अब इसे हम रोटी के साथ सर्व करेंगे। और मैं ये दिखाती हूँ आपको लच्छे, ये बहुत गर्म है, मैं अभी खोल नहीं पा रही हूँ इसका लच्छा। ये देखिए पूरे लेयर आपको दिख रहे होंगे ऊपर से बने हुए, बहुत ही अच्छा बनकर लेयर तैयार हुआ है इसका। और इस baigan ki sabji के साथ इसे सर्व करेंगे और खाइए और टेस्ट करिए, बहुत ही लाजवाब है, वाह। और हाँ, सब लोग सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करना ना भूलें, कमेंट्स करें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी नई नई रेसिपी सबसे पहले आप तक पहुँचे। और ये देखिए लुक्स यमी, स्वाद यमी और वाह।